हेलो दोस्तों, welcome to my dogs life. हमारे आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत ही प्यारी और popular dog breed French bulldog के प्राइस के बारे में और साथ ही जानेंगे इनके कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। लेकिन उससे पहले दो सेकंड का टाइम निकालकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, भले ही इनके नाम के आगे फ्रेंच लगाया जाता है, लेकिन इनका फ्रांस से कोई लेना देना नहीं है। इनका ओरिजिन इंग्लैंड से है। इंग्लैंड में टॉय बुलडॉग और पग को क्रॉस करके french bulldog को बनाया गया था। इन्हें बनाया गया इंग्लैंड में, लेकिन जब इन्हें फ्रांस में ले जाया गया तब ये वहां जाकर काफी पॉपुलर हो गए। ये एक रेयर डॉग ब्रीड है। ये डॉग इंडिया में आसानी से नहीं मिलते। french bulldog स्मॉल साइज के होते हैं। french bulldog स्मॉल साइज के होने की वजह से ये छोटे या बड़े किसी भी टाइप के अपार्टमेंट में बड़ी आसानी से रह सकते हैं। french bulldog बहुत ही अच्छे फैमिली डॉग्स होते हैं और ये बिना वजह भौंकना पसंद नहीं करते। french bulldog बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्टिव होते हैं और ये बच्चों के साथ बड़े प्यार से रहते हैं। ये अपना ज्यादातर वक्त फैमिली के साथ बिताना पसंद करते हैं और हर किसी से अटेंशन पाना चाहते हैं। इस डॉग ब्रीड को 1898 में एकेसी यानी कि अमेरिकन कैनल क्लब ने ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया था। french bulldog को फ्रेंची नाम से भी जाना जाता है। इस ब्रीड को आप ना तो ज्यादातर घर के अंदर अकेला छोड़े और ना ही ज्यादा टाइम घर के बाहर रखें। french bulldog ज्यादा गर्म वेदर में नहीं रह पाते, फिर भी अगर आप इन्हें गर्म वेदर में रखते हैं तो ये ओवर हीट हो जाते हैं, बिल्कुल पग डॉग की तरह। इनका कोट शॉर्ट होने की वजह से ये ज्यादा ठंडे वेदर में भी नहीं रह पाते, इसलिए इन्हें मीडियम वेदर में रखना चाहिए। और हाँ, इन्हें ज्यादा गहरे पानी से दूर रखें क्योंकि french bulldog ज्यादा गहरे पानी में डूब जाते हैं। आप इन्हें कई सारे अलग अलग कामों के लिए ट्रेन कर सकते हैं और दूसरे डॉग्स की तरह इन्हें भी सोशलाइज करवाना जरूरी होता है, खासकर दूसरे डॉग्स और एनिमल के साथ, क्योंकि ये उनके सामने एग्रेसिव हो सकते हैं। इन्हें डेली एक्सरसाइज की जरूरत नहीं होती, लेकिन इन्हें वॉक पर जरूर ले जाएं। इनका कोट शॉर्ट और स्मूथ होता है, इसलिए इन्हें डेली ग्रूमिंग की भी जरूरत नहीं होती, पर इनके शेडिंग सीजन के टाइम पर इन्हें रेगुलर ग्रूम करना चाहिए और हफ्ते में दो बार जरूर नहलाएं। french bulldog कई तरह के कोट कलर्स में पाए जाते हैं, जैसे कि white, fawn, cream, tan, brindle and white और ब्लैक एंड व्हाइट जैसे और भी कलर्स में पाए जाते हैं। बात करें अगर इनके जीवन काल की तो इनका जीवन काल 10 से 12 साल तक का होता है, लेकिन कुछ french bulldog इनसे पहले भी बूढ़े हो जाते हैं तो कुछ बुलडॉग 12 साल से भी ज्यादा जीते हैं। इनकी एवरेज हाइट 11 टू 13 इंचेस तक होती है और इनका वेट 10 टू 13 केजी तक होता है। इनकी हेल्थ मेंटेन करने के लिए इन्हें ओवरफीड ना करें। बात करें अगर इनके प्राइस के बारे में तो इंडिया में इनका प्राइस स्टार्ट होगा चालीस हजार से, जो कि नब्बे हजार तक जा सकता है। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।